हेलो व्यूअर्स, सो स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। आज की वीडियो में हम नव ग्रहों में कर्म फलदाता न्यायाधीश ग्रह शनि की साढ़ेसाती और इससे जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं। ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव से अधिक चर्चित शायद ही कोई दूसरा सब्जेक्ट हो, कोई दूसरा सब विषय हो जिसे जानने या पढ़ने के लिए लोग उत्सुक रहते हों। वैसे तो नवग्रह में प्रत्येक का अपना अलग अलग महत्व है, प्रत्येक ग्रह हमारे जीवन के किसी न किसी पहलू को प्रभावित करता ही है, पर शनि का यहाँ एक विशेष महत्व है क्योंकि शनि को नवग्रह में न्यायाधीश की पदवी मिली हुई है। हालांकि अपनी दशा साढ़े साती या ढैया में आते हुए शनि व्यक्ति के कर्मों के अकॉर्डिंग अच्छे बुरे रिजल्ट उसे देते हैं, पर शनि को लेकर सोसाइटी में और लोगों के मन में बहुत से डाउट्स बने रहते हैं। सो आज साढ़े साती से जुड़े कुछ जानकारी और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को आपसे इस वीडियो के माध्यम से साझा करने वाली हूँ। सो इस वीडियो को आ, आप ज़रूर देखिएगा, ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है, इसे एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और चैनल वीडियोस को आप शेयर ज़रूर कर दें। ज्योतिष में रुचि रखने वाले ये तो सब जानते होंगे कि बारह राशियों में शनि को मकर और कुंभ राशि का स्वामी माना गया है। उच्च राशि शनि की तुला होती है, नीच राशि मेष होती है। शनि क्रूर ग्रह हैं, पाप ग्रह हैं, धीमी गति से चलने वाले मंदगामी ग्रह हैं, इसलिए शनि एक राशि में ढाई वर्ष तक रहते हैं। बारह राशियों में गोचर को वो तीस साल में पूरा करते हैं। शनिदेव के कारकत्व और हर लग्न में कारक मारक स्थिति पर चर्चा ऑलरेडी वीडियोस में की जा चुकी है। सो आज हम सिर्फ साढ़े साती को डिस्कस करेंगे। नॉर्मली कुंडली विश्लेषण करते हुए ज़्यादातर कुंडली में किसी न किसी पर साढ़े साती ज़रूर देखने को मिलती है। देखिए, साढ़े साती साढ़े सात साल का वो टाइम पीरियड होता है जिसमें शनि एक राशि विशेष में ढाई साल तक गोचर करते हुए तीन राशियों को एक साथ प्रभावित करते हैं। अब आज के ज्योतिषीय संसार में साढ़े साती वर्ड जितना पॉपुलर है उतना ही डर इस शब्द को लेकर लोगों के मन में बना हुआ है, पर एक्चुअल में रियलिटी इतनी डरावनी नहीं होती है। सो सबसे पहले साढ़े साती की डेफिनेशन को समझ लीजिए कि साढ़े साती शनि की किसी राशि में गोचर से देखी जाती है। गोचर में शनि जब आपकी जन्म नाम राशि यानी चंद्र राशि से ठीक बारहवीं राशि में प्रवेश करते हैं तो आप पर साढ़े साती शुरू हो जाती है। यानी शनि जिस भी राशि में ढाई साल गोचर करते हैं तो उससे ठीक आगे और पीछे वाली राशि पर भी अपना पूरा प्रभाव देते हैं। इसका प्रभाव राशि में आने के तीस महीने पहले से और तीस महीने बाद तक अनुभव होता है। हर व्यक्ति की लाइफ में साढ़े साती तीन बार आती है। नॉर्मली पहली जो साढ़े साती होती है वो बचपन से टीनेज का जो टाइम व्यक्ति का रहता है उसमें आती है और वो इतना बुरा फल नहीं देती। वो टाइम फेज हेल्थ और एजुकेशन वाइज अच्छे बुरे प्रभाव लाइफ में दिखाती है। इसके बाद लाइफ की जो दूसरी साढ़े साती चलती है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और स्ट्रॉन्ग तरीके से अपना प्रभाव डालती है, क्योंकि वो अट्ठाईस से पचपन जो साल की व्यक्ति की जो उम्र होती है उसमें वो व्यक्ति को देखनी पड़ती है, जिसमें मैरिज, मैरिटल लाइफ, बच्चे, परिवार, जॉब और हेल्थ, करियर सभी पहलू प्रभावित होते हैं।
बाकी लाइफ की जो तीसरी साढ़ेसाती है वो भी पचपन से अट्ठासी और नब्बे मतलब फिफ्टी फाइव की एज से लेके नाइन्टी तक की एज में आती है और वो भी इतनी ज़्यादा असरदार नहीं मानी जाती। साढ़ेसाती के दौरान शनि ढाई साल हमारी राशि से बारहवीं राशि में रहते हैं तो उसे साढ़ेसाती का पहला चरण और पहला ढैया कहा जाता है। ढाई साल बाद जब हमारी राशि में प्रवेश करते हैं तो वो दूसरा चरण या ढैया, और ढाई साल बाद जैसे हमारी राशि से अगली राशि में गोचर करते हैं तो वो हमारी राशि पर वो साढ़ेसाती का तीसरा और अंतिम ढैया होता है। इस तरह साढ़े सात साल पूरे होते हैं। साढ़ेसाती के तीनों चरणों को ज्योतिष में अलग अलग तरीके से डिफाइन किया गया है। जैसे पहले ढाई साल को नेत्रों पर आई साढ़ेसाती, दूसरे चरण को पेट पर आई हुई और तीसरे चरण को पैर पर आने वाली साढ़ेसाती माना जाता है। इसे उदय, शिखर और अस्त चरण भी कहा जाता है। जिसे चढ़ती हुई साढ़ेसाती और पीक पर, शिखर पर आई हुई साढ़ेसाती, बीच की साढ़ेसाती और उतरती साढ़ेसाती भी कहा जाता है, जिसका फल हर कुंडली में अलग अलग होता है। अब नॉर्मली साढ़ेसाती के प्रभाव को कंसीडर करें तो यहाँ देखा गया है कि व्यक्ति की लाइफ में ये शुरू होती है तो स्ट्रगल बढ़ने लगता है, हर कार्य में विघ्न बाधाएं आने लगती हैं, बहुत हार्डवर्क जो है वो व्यक्ति को करना पड़ता है, उतार चढ़ाव बहुत फेस करने पड़ते हैं और सबसे मेन फैक्टर जो होता है वो मेंटल स्ट्रेस बहुत रहने लगता है। उसका रीज़न है शनि का कुंडली में स्थित जन्मकालीन चंद्रमा के ऊपर गोचर। चंद्रमा हमारे इमोशंस का कारक ग्रह है और उस पर शनि जो दुख, पीड़ा, निराशा, वैराग्य कारक है, उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, जिससे मेंटल स्ट्रेस वजह बिना वजह लाइफ में साढ़े साती काल में बना रहता है। इसके बाद बात करें तो साढ़े साती के हर ढैया का फल अलग अलग होता है। अब यहाँ से आप इसके प्रभाव को ऐसे समझें कि चंद्र राशि से ठीक बारहवीं राशि में शनि का गोचर होगा तो आप पर साढ़े साती का पहला चरण होगा और उस टाइम में सबसे पहला इम्पैक्ट बारहवीं घर के कारकत्वों का आपकी लाइफ पर होगा। ये कह लीजिए कि उस भाव से जुड़ी क्वालिटीज़ और प्रॉपर्टीज़ का इम्पैक्ट इमोशनल लेवल पर जो है वो व्यक्ति महसूस करता है। बारहवें भाव के जो कारकत्व हैं वो पहले चरण में आपकी लाइफ में एक्टिवेट हो जाएंगे, जिसमें कई तरह की फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, खर्चे, नींद की परेशानी और आंखों से जुड़ी समस्या और बारहवें भाव से जुड़े अप्स एंड डाउन देखे जा सकते हैं। इसके बाद जब शनि चंद्र राशि के ऊपर गोचर करते हैं तो दूसरा चरण चलता है और इसमें physical stress, mental stress, health issues, stomach problem और अपने आप से जुड़ी चीज़ें जितनी भी हैं, यानी आपकी पर्सनैलिटी का जो पार्ट है इस साढ़े साती से अफेक्ट होता है। अंतिम यानी तीसरे चरण की बात करें तो राशि से ठीक दूसरे भाव यानी वाणी, परिवार और वेल्थ से जुड़ी परेशानी, जैसे परिवार में समस्या, कलह, वाणी और धन की समस्या देखी गई है। वाद विवाद और झगड़े परिवार में देखे जाते हैं।
सो साढ़े साती का डेफिनेशन और उसके हर चरण में मिलने वाले फलों को इस तरह से आप समझ सकते हैं। अब बात आती है कि साढ़े साती कब अच्छी और बुरी हो सकती है। साढ़े साती एक्चुअल में एक लर्निंग फेज़ होता है जीवन का, और ज्योतिष के टेक्निकल पॉइंट से देखें तो साढ़े साती आने पर व्यक्ति के जीवन में संघर्ष तो आता है, पर एक्चुअल में इसका फल आपकी कुंडली में जन्मकालीन जो ग्रह स्थिति है, यानी शनि चंद्र की जो स्थिति है और बाकी सब ग्रहों की स्थिति है, उस पर भी निर्भर करता है। सो नेटल चार्ट में बनी जो ग्रह स्थिति है उसके अकॉर्डिंग ये साढ़े साती स्ट्रगल करवाती है, तो बहुतों को जो है वो प्रोग्रेस भी करवा देती है। इसके अच्छे या बुरे फल की बात करें तो कुंडली में शनि की भाव स्थिति के साथ साथ चंद्रमा की शुभ अशुभ स्थिति के अकॉर्डिंगली ही इसके फल मिलते हैं। Shani hard working, delay, struggles, दुख, पीड़ा, निराशा, डिटैचमेंट के कारक हैं, तो चंद्रमा मन, मेंटल हेल्थ, इमोशंस के कारक हैं। ऐसे में शनि की साढ़ेसाती का प्रभाव चंद्रमा पे सबसे ज़्यादा दिखने को मिलता है। व्यक्ति का मेंटल वर्क बहुत ज़्यादा होता है, उसके एफर्ट्स बहुत होते हैं, वो डिटैचमेंट बहुत फील करता है, अननेसेसरी की परेशानी, ये सब कॉमन फैक्टर देखे जाते हैं। जब मन परेशान होगा तो बहुत से गलत डिसीज़न भी जाने अनजाने में लिए जाते हैं और वही अल्टीमेटली सफरिंग के कारण बनते हैं। तो ऐसी कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा से जुड़े हुए उपाय, मेडिटेशन, योग, आसन और शिव पूजा की जाए तो मेंटल हेल्थ तो सही रहेगी रहेगी, साथ ही साथ डिसीज़न पावर भी स्ट्रांग होगी। साढ़े साती का सबसे कष्टकारी समय तब होता है जब शनिदेव साढ़े साती के दौरान उस व्यक्ति के जन्म नक्षत्र या आपके जन्म नक्षत्र के उसी चरण में प्रवेश करते हैं जिसमें आपका जन्म हुआ है, और यह लगभग नब्बे दिनों का टाइम पीरियड होता है जो काफ़ी कष्टदायी माना जाता है। साढ़े साती के समय कुंडली में शनि शुभ ग्रह हो, अच्छी प्लेसमेंट में हो, कंबस्ट ना होकर यानी अस्त ना होकर डिग्री वाइज स्ट्रांग हो, कुंडली के योग कारक ग्रह हो, अपनी मित्र राशि या उच्च राशि में हो और गोचर करते हुए तीसरे, छठे, आठवें और बारहवें भाव में आए तो डेफिनेटली अच्छा फल देते हैं। शनि अगर कुंडली में नौवें और दसवें भाव पर भी गोचर करें तो भी नॉर्मली साढ़े साती में अच्छा फल देते हैं, पर इसके साथ साथ चंद्रमा उस कुंडली में पीड़ित ना होकर स्ट्रांग होना चाहिए। कुंडली में शुभ योग और राजयोग हो तो साढ़े साती बहुत प्रोग्रेस करवा, करवाने वाली होती है। शनि की साढ़े साती का शुभ अशुभ फल शनि की उस राशि स्वामी से मित्रता और शत्रुता के आधार पर भी निर्धारित होता है जिसमें शनि गोचर करते हैं। प्रेजेंट सिनेरियो में शनि का गोचर अप्लाई करते हुए अगर हम साढ़े साती कंसीडर करें तो इस वक्त शनि 24 जनवरी 2020 से makarrashi में गोचर कर रहे हैं, जिस वजह से धनु राशि, makarrashi और kumbhrashi वालों पर साढ़े साती चल रही है।
और अप्रैल 2022 में शनि ढाई साल के बाद कुंभ राशि में गोचर करेंगे तो धनु राशि वालों पर साढ़े साती का अंतिम ढैया, उसके साथ ही साढ़े साती खत्म हो जाएगी और मकर, कुंभ और मीन पर साढ़े साती रहेगी। meenrashi वालों पर साढ़े साती का पहला चरण शुरू होगा। अब मकर, कुंभ और meenrashi में आने वाले बहुत से लोग इस संसार में हैं। ज़रूरी नहीं कि उन सभी लोगों को शनि अच्छा रिजल्ट देंगे या बुरा रिजल्ट ही देंगे। ये सिर्फ और सिर्फ उन राशि वालों की कुंडली में शनि और चंद्रमा की स्थिति, यानी चंद्रमा meenrashi, kumbhrashi और makarrashi में रहते हुए उस व्यक्ति विशेष की कुंडली के किस भाव में है, rahuketu के साथ ग्रहण योग और शनि के साथ विष योग या इन पाप ग्रहों की दृष्टि से पीड़ित अगर चंद्रमा हुआ या नीच हो गया तो रिजल्ट्स नेगेटिव मिलेंगे और उस कंडीशन में व्यक्ति धन और मन दोनों की प्रॉब्लम्स फेस करेगा और डिप्रेशन तक की भी नौबत दे सकता है। इसके बाद शनि rahuketu के साथ कोई दुर्योग में हुए, नीच हुए या मारक हुए तो भी अच्छा फल नहीं मिलेगा। पर इसके अपोजिट अगर शनि चंद्र दोनों कुंडली के कारक ग्रह होकर शुभ स्थिति में हुए तो लाइफ में हर तरीके से ग्रोथ, चाहे वो पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशनल, देखने को मिलती है। कुंडली में जन्म के चंद्रमा से शनि का गोचर जिस भाव में होगा उस भाव के फलों को शनि जीवन में प्रभावित करते हैं। चलिए लग्न कुंडली में भी जो बनी ग्रह स्थिति है उसके अनुसार साढ़े साती के फल को हम समझने की कोशिश करते हैं। स्क्रीन पर मेंशन चार्ट मिथुन लग्न का है और राशि धनु बन रही है। अब धनु राशि पर साढ़े साती के अच्छे बुरे फल को शनि और चंद्र की ग्रह स्थिति से इस चार्ट में समझें तो चंद्रमा इस कुंडली में न केवल केतु के साथ grahandosh में सप्तम स्थान में पीड़ित है, पर साथ ही साथ शनि और राहु की दृष्टि और पाप प्रभाव में भी है। सो इसमें कोई डाउट नहीं कि शनि की पूरी साढ़ेसाती में इस व्यक्ति को मेंटल स्ट्रेस ज़रूर बना रहेगा। अब शनि योग कारक ग्रह होकर उच्च स्थिति में है। अब इस कुंडली में वृश्चिक में शनि का जब गोचर हुआ तो पहली ढैया शुरू हुई। अब यहाँ सप्तमेश गुरु के ऊपर से शनि का गोचर हुआ, पर अपने शत्रु राशि वृश्चिक के ऊपर भी था और छठे भाव पर से भी गोचर था। सो इन सबको कंसीडर करें तो पहले ढैया में मिला जुला फल रहा होगा, पर जैसे है ही शनि का दूसरा ढैया चला तो नो डाउट चंद्रमा के ग्रहण योग और सप्तमेश के केंद्राधिपति योग ने, यानी दोनों ग्रहों की इल प्लेस्ड होने से मैरिज और मैरिटल लाइफ में तनाव झगड़े ज़रूर दिए। डेली वेजेस और बिजनेस प्रॉब्लम और धन की समस्या भी इस व्यक्ति को रही। अब जब शनि मकर में है और व्यक्ति पर साढ़ेसाती का अंतिम ढैया है और शनि जो है वो अष्टम में स्वराशि गोचर करते हुए हालांकि इस व्यक्ति की एंग्जाइटी और दिक्कतों को तो कम कर सकते हैं, आयु के लिए, लॉन्जिविटी के लिए भी अच्छे हैं, पर शनि यहाँ जीवन में मिलने वाले सडन गेन्स को रोक देंगे, क्योंकि गुरु भी नीच होकर शनि के साथ तेरह महीने से पीड़ित थे।
तो लाइफ में अनस्टेबिलिटी तीसरे चरण में भी रहेगी। अब देखा जाए तो दशा में भी पाप ग्रह राहु का पूरा प्रभाव था, सो ओवरऑल दशा भी पाप ग्रह की थी। तो अब अप्रैल 2022 में जब साढ़ेसाती खत्म होगी तो उसके बाद ही इस व्यक्ति को कुछ राहत मिल पाएगी। ज्योतिषी सिद्धांत के अनुसार साढ़ेसाती के दौरान अगर गोचर का शनि व्यक्ति की कुंडली में स्थित जन्मकालीन शनि पर गोचर करे तो बहुत शुभ परिणाम मिलता है, और शनि अपने मित्र ग्रहों बुध शुक्र पर गोचर करे तो भी अच्छे फल मिलते हैं, या जन्म कुंडली में बृहस्पति जिस राशि में उस राशि से अगर साढ़ेसाती के दौरान शनि आता है तो वह साढ़ेसाती के समय व्यक्ति को बहुत शुभ फल देता है। पर प्रैक्टिकली ये चीज़ कुंडली में बने शुभ अशुभ ग्रह योगों, ग्रह स्थिति और दशानाथ की भाव स्थिति पर डिपेंड करती है, जिसके अनुसार अच्छे बुरे प्रभाव क्लियरली देखने को मिलते हैं। अब तुला लग्न की ये जो कुंडली है हमारे एक व्यूअर की है, जिन्होंने मुझसे अपनी कुंडली डिस्कस की थी और इस इन पर साढ़ेसाती चल रही है। इस कुंडली में लग्नेश शुक्र थर्ड हाउस में अपने मित्र ग्रह और केंद्र त्रिकोण स्वामी, इस लग्न कुंडली में केंद्र त्रिकोण स्वामी शनि के साथ स्थित है। इस व्यक्ति की राशि मकर है, सो धनु में आते ही टेक्निक टेक्निकली जो है पहला चरण बहुत अच्छा फल देना चाहिए, क्योंकि शनि अपनी जन्मकालीन भाव स्थिति पर और मित्र ग्रह शुक्र पर से गोचर कर रहे हैं। पर एक्चुअल में इस व्यक्ति को उस पहली ढैया में मनी लॉस और मेंटल स्ट्रेस को फेस करना पड़ा। इस भाव में गोचर करते हुए पराक्रम वृद्धि ज़रूर कर देंगे शनि, पर घर का जो माहौल है वो खराब रहेगा, मदर को दुख पीड़ा और फादर का लॉस भी दिया। और इसके पीछे का जो कारण है, फोर्थ हाउस में राहु चंद्र का grahandosh और उसमें पीड़ित चंद्रमा और राहु की महादशा का चलना, पाप ग्रह राहु की दशा में साढ़ेसाती का आना, चंद्रमा की पीड़ित अवस्था, चौथे भाव का पीड़ित होना जो मन का कारक है, और इस सब ने इस व्यक्ति को साढ़ेसाती में पूरा स्ट्रेस दिया और कहीं ना कहीं से नेगेटिव रिजल्ट्स इस व्यक्ति को मिले। सो इस तरह साढ़ेसाती के फलों को कैलकुलेट करते हुए समझा जाए तो शनि की जो साढ़ेसाती होती है उसके पूरे साढ़े सात साल बुरा आ, ही रहेंगे या एक जैसा ही परिणाम देंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसका परिणाम जन्मकालीन शनि और चंद्रमा की स्थिति और बाकी ग्रह स्थिति और जन्म कुंडली के योगों और दोषों पर निर्भर करता है। साथ ही दशा अंतर्दशा किस ग्रह की चल रही है, दशानाथ ग्रह कुंडली के किन भावों से संबंध बना रहा है, ये सब बातें भी इसके परिणाम पर बहुत जो है वो प्रभाव डालती हैं। नॉर्मली rahuketu शनि और चंद्रमा की जो महादशाएं चलें और साढ़ेसाती आए तो फल उसके जीवन में बहुत स्ट्रांगली देखे जाते हैं। सो ये था साढ़ेसाती पर किया गया एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन। साढ़ेसाती टॉपिक पर कुछ और डिस्कशन और एनालिसिस कुंडली चार्ट्स की हेल्प से लेकर नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। सो, आज की वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अपनी कुंडली को लेकर आपका कोई भी सवाल है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज करके अपनी कॉल कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। इसके अलावा आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी मुझसे कनेक्ट होकर कंसल्टेशन ले सकते हैं। और ज्योतिषी जानकारी, अपडेट्स और आर्टिकल्स के लिए हमारे फेसबुक पेज, Facebook Group और Telegram Group को आप ज्वाइन करना ना भूलें। वो सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो जल्द ही मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।